इस video में हम बात करने वाले हैं यूपीएस की सेफ्टी के बारे में। जो हमारा यूपीएस सिस्टम होता है उसकी कौन कौन सी सेफ्टी होती है, किन किन सेफ्टियों का हमें ध्यान रखना होता है। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए शुरू करते हैं अपनी इस Video को। तो सबसे पहले जो सेफ्टी होती है इसको हम हमारे यूपीएस की मेन सेफ्टी भी कह सकते हैं। ये सेफ्टी होती है ओवरलोड की। उसकी जो ओवरलोड की जो सेफ्टी होती है उसको हम लगभग अस्सी परसेंट पे सेट करके चलते हैं। यानी जो हमारा यूपीएस है उसके ऊपर जो हम लोड डाल रहे हैं वो हमेशा उसकी रेटिंग के अस्सी परसेंट से कम होना चाहिए। इसके अलावा जो हमारा यूपीएस रूम होता है जहाँ पे हम यूपीएस को रखते हैं उस रूम में वेंटिलेशन की प्रॉपर फैसिलिटी होनी चाहिए। यानी उस रूम के अंदर जो हवा का आना और जाना है वो अच्छी तरीके से होना चाहिए, ताकि किसी भी सिचुएशन में कोई भी हानिकारक गैस हो या फिर आग लगने का खतरा हो या आग लग गई हो तो ऐसी कंडीशन में वहां पे जो धुआं फैलेगा वो बड़ी आसानी से बाहर निकलना चाहिए। इसके लिए जो हमारा यूपीएस का रूम होता है उसका वेंटिलेशन प्रॉपर होना चाहिए। इसके अलावा जो हमारे यूपीएस में अगली सेफ्टी होती है वो ओवर वोल्टेज और अंडर वोल्टेज की होती है। तो जो हमारे यूपीएस की रेटिंग है वोल्टेज की, उससे ज्यादा वोल्टेज अगर हमारे यूपीएस में आएंगे तो हमारा जो यूपीएस है वो डैमेज हो जाएगा, और इससे अगर कम वोल्टेज आएंगे तो भी हमारा सिस्टम जो है वो डैमेज हो सकता है। इसकी वजह से हमारा जो यूपीएस है वो ऑटो कट ऑफ हो जाता है। तो ऐसी कंडीशन में जो हमारी ये ओवर वोल्टेज और अंडर वोल्टेज है ये दोनों सेफ्टी हमारे यूपीएस में होनी चाहिए, ताकि किसी भी कंडीशन में अगर हमारी जो वोल्टेज है वो एक सेट लिमिट से ज्यादा या फिर कम आती है तो जो हमारा यूपीएस है वो ऑटो कट ऑफ हो जाए। अगली सेफ्टी की बात की जाए तो अगली सेफ्टी होती है शॉर्ट सर्किट। किसी भी कंडीशन में जो हमारे यूपीएस के अंदर शॉर्ट सर्किट हो जाता है, जो हमारा सर्किट होता है उसमें शॉर्ट सर्किट हो जाता है, या फिर जो हमारा फेस है वो ग्राउंड के साथ टच हो जाता है, तो ऐसी कंडीशन को भी हम शॉर्ट सर्किट ही मानेंगे। तो ये कंडीशन अगर हमें कभी देखने को मिलती है तो भी हमारा जो यूपीएस है वो ट्रिप हो जाना चाहिए। तो इसी के लिए हमारे जो यूपीएस होते हैं उनमें शॉर्ट सर्किट की सेफ्टी दी जाती है। अगली सेफ्टी की बात की जाए तो जो हमारी यूपीएस सिस्टम होता है उसके अंदर छोटे छोटे फैन लगाए जाते हैं, वो फैन हमेशा चलने चाहिए। अगर वो फैन कभी नहीं चलेंगे तो जो हमारा यूपीएस है वो ट्रिप हो जाना चाहिए। अगर बिना इन फैन के जो हमारा यूपीएस है वो चलेगा तो इसमें हीट बहुत ज्यादा प्रोड्यूस होगी और जो इसके अंदर कार्ड लगे रहते हैं, जो पीसीबी लगी है, उनके खराब होने का खतरा हो जाता है। तो ऐसी कंडीशन में इसके अंदर जो छोटे एग्जॉस्ट फैन लगे हैं वो जरूर चलने चाहिए। अगली सेफ्टी की बात की जाए तो जो हमारा यूपीएस होता है उसमें फेस सीक्वेंस करेक्टर होना चाहिए। अगर कभी भी पीछे से हमारे किसी भी कारण से जो फेस सीक्वेंस है वो चेंज हो जाता है तो हमारे यूपीएस में प्रॉब्लम आ सकती है। तो इसलिए इसमें फेस सीक्वेंस करेक्टर होना चाहिए ताकि जो भी पीछे से फेस सीक्वेंस चेंज हुआ है ये उसको डिटेक्ट करे और यहाँ पे जो हमारा फेस का सीक्वेंस है उसको प्रॉपर कर दे। इसके अलावा यहाँ पे जो बैटरी बैंक रखे होते हैं उनके लिए भी हम कुछ सेफ्टी यूज करते हैं। जैसे कि जो हमारा रैक होता है जिसपे बैटरियां रखी जाती हैं, उस रैक की जो अर्थिंग होती है वो होनी चाहिए, प्रॉपर अर्थिंग होनी चाहिए। इसके अलावा हमारा जो यूपीएस रूम है वहाँ पे हाइड्रोजन सेंसर होना चाहिए, क्योंकि आपको पता होना चाहिए जो हमारी यूपीएस की बैटरियां होती हैं वो हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस करती रहती हैं। तो ऐसे में जो हमारा यूपीएस का रूम है उसके अंदर बहुत सारी हाइड्रोजन इकट्ठी हो जाती है जो हमारे यूपीएस में आग लगने का कारण बन सकती है। तो ऐसी कंडीशन में यहाँ पे हाइड्रोजन सेंसर होना चाहिए जो कि हाइड्रोजन का जो लेवल होता है उसको मेंटेन करता है। अगर हाइड्रोजन का जो लेवल है वो बढ़ जाता है तो ये सेंसर हमारे रूम में लगे एग्जॉस्ट फैन को चालू करेगा, जिसकी वजह से यहाँ पे हाइड्रोजन गैस इकट्ठा हुई थी वो बाहर निकल जाएगी। इसके अलावा जो हमारे बैटरियों के टर्मिनल है उनके ऊपर कैप प्रॉपर लगी होनी चाहिए और जो हमारे ये जितने भी टर्मिनल है इन पे किसी भी प्रकार का कोई भी क्रोजन नहीं होना चाहिए। इसके अलावा जो हमारा यूपीएस रूम होता है उसके अंदर एसी होना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि हमारा जो यूपीएस रूम होता है इसका टेम्परेचर हमें मेंटेन करके चलना होता है। अगर इसका टेम्परेचर मेंटेन नहीं रहेगा तो जो हमारा यूपीएस है वो खराब हो सकता है। इसके अलावा जो हमारी बैटरियां हैं वो भी बैकअप बहुत कम देंगी और इसके अलावा उनकी लाइफ भी बहुत ही कम हो जाएगी। तो ऐसे में यहाँ पे एसी का होना बहुत ही जरूरी है। टेम्परेचर की बात की जाए तो हम हमारे यूपीएस रूम में लगभग 18 से 20 डिग्री सेल्सियस के आसपास जो टेम्परेचर वो मेंटेन करके चलते हैं। इसके अलावा जो हमारा यूपीएस है उसकी ग्राउंडिंग होनी चाहिए और उसकी अर्थिंग भी प्रॉपर होनी चाहिए। अब ग्राउंडिंग और अर्थिंग के डिफरेंस को आप नहीं जानते हैं तो हम इसके बारे में भी हमने एक वीडियो बनाया है, इसको आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से देख सकते हैं। इसके अलावा हम आई बटन में भी इसका लिंक दे देंगे, यहाँ से भी आप इसकी जो वीडियो है वो देख सकते हैं। इसके अलावा एक मेन सेफ्टी और होती है हमारे जो यूपीएस रूम में यूज की जाती है, जिसको डब्ल्यू एल डी भी बोला जाता है। अब डब्ल्यू एल डी का पूरा नाम होता है वाटर लीकेज डिटेक्टर। अगर किसी भी कारण से जो हमारे यूपीएस रूम के अंदर वाटर लीकेज होता रहता है, यानी हमारे फर्श के ऊपर पानी फैल जाता है, तो इसको डिटेक्ट करने के लिए ही हम इसको लगाते हैं। अब हमारे यूपीएस रूम में पानी फैल जाएगा तो जो हमारा यूपीएस है उसके खराब होने के चांस बहुत ही ज्यादा हो जाते हैं, क्योंकि अगर हमारे यूपीएस के अंदर पानी चला गया तो ये इसके अंदर जितनी भी पीसीबी लगी है इन सभी को डैमेज कर देगा। इसके अलावा ये पानी यहाँ पे फैला है तो इस पानी का जो मॉइस्चर है वो बनेगा और मॉइस्चर फिर से हमारे यूपीएस के अंदर जाएगा, जिसके कारण जो हमारे यूपीएस के कार्ड लगे हैं वो कार्ड खराब हो जाएंगे, जिसके कारण हमें बहुत सारा नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो इससे बचने के लिए ही हम यहाँ पे डब्ल्यू एल डी का उपयोग करते हैं। ये वाटर लीकेज को डिटेक्ट करता है और हमें अलार्म जनरेट करके यूपीएस को सेफ रखने का काम करता है। उम्मीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर इससे जुड़ा आपका कोई भी सवाल है तो आप हमें नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इलेक्ट्रिकल की और जानकारी चाहते हैं तो इसके लिए आप लेफ्ट वाली और राइट वाली दोनों वीडियो देख सकते हैं।